Good morning class fourth. बच्चों सब्जेक्ट है आपका English one, so please open your English one book. इसमें हमने स्टार्ट कर लिया अपना lesson number two, the Pied Piper of Hamelin. तो आपने इसमें देखा कि हैमलिन एक जर्मनी का एक छोटा सा टाउन है जो कि एक नदी के किनारे है और बहुत आ, बहुत बहुत पहले हैमलिन ने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस की, जैसा आपने पढ़ा होगा, ध्यान दिया होगा। हैमलिन में बहुत सारे रैट्स आ गए जो कि हर जगह पाए जाने लगे, हाउस में, घर के अंदर, स्कूल में, दुकानों में, इवन स्ट्रीट्स में, गलियों में भी। और वो रैट्स कुछ बड़े थे, कुछ छोटे थे, कोई मोटे थे, कोई पतले थे, कोई ब्लैक कलर के थे, कोई ब्राउन कलर के थे, कोई रेड ग्रे कलर के थे। इवन रैट्स जो थे अब डॉग्स को भी काटने लग गए थे, ठीक है, और छोटे छोटे बेबीज़ को भी वो काटने लग गए थे। उन्होंने फसल खा दी थी। हैमलिन के जो लोग थे वो बहुत परेशान हो गए थे, फेडअप हो गए थे। जब उन्होंने उनका पेशेंस जब ख़त्म होने लगा तो वो वहाँ के मेयर के पास गए और उन्होंने मेयर से रिक्वेस्ट की कि वो उनको इससे छुटकारा दिलाएं। जब वो लोग बातें कर रहे थे तभी अचानक से एक स्ट्रेंजर आया वहाँ पर, जिसने कि कैसे कपड़े पहने हुए थे, उसने कपड़े लंबा था, पतला था, उसकी आंखें नीली थी, बाल बड़े थे, उसने लॉन्ग कलरफुल कोट पहना हुआ था रेड कलर का। उसने मेयर से ये बोला कि आप लोग परेशान हैं, मैं जानता हूँ, मैं आपको इस परेशानी से छुटकारा दिला सकता हूँ, लेकिन इसके बदले आपको मुझे क्या देना पड़ेगा, आपको मुझे रिवॉर्ड करना पड़ेगा। और क्या रिवॉर्ड करना पड़ेगा? थाउजेंड गोल्ड कॉइन्स। तो मेयर बहुत खुश हुआ और हैप्पीली उसने यस बोल दिया कि okay, I will give you hundred gold coins. और फिर पाइड पाइपर, उसका नाम था पाइड पाइपर, उसके पास एक पाइप था, बाजा था। तो उसने आ, क्या किया, उसने बाजा बजाना शुरू किया और धीरे धीरे कहीं से भी जो चूहे थे, कोई घर के अंदर बाहर गली में, सारे के सारे आ गए और पाइड पाइपर के पीछे पीछे जाने लगे। वो धुन बजाता रहा और सारे चूहे उसके पीछे चलते रहे। और फिर उसके बाद पाइड पाइपर एक रिवर की तरफ गया। रिवर के अंदर जैसे ही उसने पैर रखा, वैसे ही सारे के सारे चूहे उसको फॉलो करते हुए नदी के अंदर आए और नदी में जैसे ही वो लोग आए तो वो डूब गए। फिर पाइड पाइपर वापस गया मेयर के पास और आ, मेयर से बोला कि मैंने आपको फ्री कर दिया है, फ्री ऑफ रैट्स मैंने आपका कर दिया है, तो अब आप मुझे मेरा रिवॉर्ड दीजिए। तो उसके बाद मेयर जो है, मेयर का दिमाग चेंज हो गया, उसने अपना माइंड चेंज कर दिया। उसने बोला कि I will only give you five hundred coins. तो पाइड पाइपर गुस्सा हो गया। पाइड पाइपर ने बोला कि नहीं, आपने अपना वादा तोड़ा है और आपको इसके लिए मुझसे माफ़ी मांगनी पड़ेगी। मेयर हंसने लग गया। फिर पाइड पाइपर ने बोला, अगर मैं यहाँ से चूहे को, रैट्स को निकाल सकता हूँ तो मैं दोबारा से उनको बुला भी सकता हूँ। फिर क्या हुआ देखते हैं, पेज नंबर फोर्टीन।
The mayor just laughed away. Full stop. The piper did not take the money and walked away. Pied Piper ने जो मेयर ने माइंड चेंज करने के बाद जो रुपए दिए थे वो पाइड पाइपर ने नहीं लिए। He came to the street and started playing a different tune. उसके बाद वो स्ट्रीट में आया और उसने एक अलग सी धुन बजानी शुरू की जो बहुत ज़्यादा मधुर थी, पहले से भी ज़्यादा मीठी थी। Suddenly there was a noise of running, shouting and chattering. और थोड़ी ही देर बाद बहुत सारी आवाज़ आने लग गई, भागने की आवाज़, चिल्लाने की आवाज़, बोलने की आवाज़। All the children of the town gathered around him and went dancing after the Pied Piper. और थोड़ी ही देर बाद सारे बच्चे निकल के आ गए और डांस करने लगे उसकी धुन पे। All the parents were worried. सारे पेरेंट्स जो थे वो परेशान हो गए। They try to stop him and their children. उन्होंने बहुत कोशिश की आ, उन उनको रोकने की, बच्चों को और पाइड पाइपर को रोकने की, बट नो वन लिसन्ड। लेकिन किसी ने भी ये बात नहीं सुनी, ना तो बच्चों ने सुनी ना ही पाइड पाइपर ने सुनी। He disappeared into the mountains along with the children. और वो थोड़ी ही देर बाद पाइड पाइपर जो है एक माउंटेन की तरफ गया और वहाँ से डिसअपियर हो गया, मतलब गायब हो गया बच्चों को लेकर। The Pied Piper return to Hamelin again without children. और दोबारा वो पाइड पाइपर फिर से उस टाउन में आया लेकिन बिना बच्चों के। The mayor rushed to him. Mayor भागते हुए उसके पास गया। He begged Pied Piper to forgive him. फिर मेयर ने पाइड पाइपर से माफ़ी मांगी कि मुझे माफ़ कर दो। He offer to pay him the promised reward. और उसने उसको वादा किया कि मैं तुम्हारा जो रिवॉर्ड था वो तुम्हें दूंगा। The piper was happy. अब पाइड पाइपर जो था वो खुश हो गया। He walked away and return back with the children. और वो फिर से गया और अपने साथ बच्चों को लेकर आया। The Pied Piper was rewarded. जो पाइड पाइपर था उसको उसका प्राइज मिल गया। The mayor learn his this lesson that promise once made should be kept. तो इस बात से मेयर ने एक लेसन सीखा, एक सबक सीखा कि क्या प्रॉमिस वंस मेड, जब एक बार हम किसी से कुछ वादा करते हैं, should be kept, तो उस वादे को हमेशा बनाए रखना चाहिए, तोड़ना नहीं चाहिए। ठीक है, जब भी हम किसी को कोई वादा करें, कुछ प्रॉमिस करें, तो हमेशा उस प्रॉमिस को हमें पूरा करना चाहिए, बल्कि जबकि उसको तोड़ना नहीं चाहिए। ठीक है, ये किससे लिया गया है? Adapted from The Pied Piper of Hamelin by Robert Browning की बुक है पाइड पाइपर, उससे ये स्टोरी ली गई है। इसमें मैं आपको पेज नंबर सिक्सटीन दो क्वेश्चन करवा रही हूँ, थोड़ा सा आपका रिटर्न वर्क भी हो जाएगा, तो देख लीजिए इसे कॉपी में। Class fourth, subject English one, date thirty April two thousand and twenty one, lesson number two, The Pied Piper of Hamelin. A part है answer these question. Question number one, where is the town of Hamelin located? जो टाउन था हैमलिन वो कहाँ लोकेटेड था? आंसर देखिए, Hamelin is a small town in Germany. Hamelin एक छोटा सा टाउन है जर्मनी में, located on the banks of a large river, एक बड़ी सी नदी के किनारे। Question number two, why was the mayor of Hamelin worried? Hamelin का जो मेयर थे वो परेशान क्यों थे? तो देख लीजिए। The mayor of Hamelin was worried because the city was full of rats. क्योंकि उनका जो शहर था हैमलिन वो चूहों से भर चुका था, इसीलिए मेयर क्या थे? वरिड थे। ठीक है, तो ये सिर्फ दो क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ ताकि आप आराम आराम से लिखें और इसको लर्न भी करें। जैसे आप लिखें वैसे आप लर्न भी करते रहें। ठीक है, और राइटिंग हमेशा अच्छी बनानी है। तो अभी इसको कर लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में।